जय Hind friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z AOC group C recruitment 2022। और कल और दोस्त आज आपका यहाँ पे आपकी जो डीवी यहाँ पे कंडक्ट हो रही थी और बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने कल जो है प्रेजेंट किया और कुछ लोग जो हैं आज यहाँ पे प्रेजेंट हो रहे हैं। तो पाँच और छः को जो आपको टाइम दिया गया था उसके अंदर आपको एग्ज़ाम दो सात में आपका डीवी प्रोसेस, क्योंकि आप अगर डीवी प्रोसेस में रिजेक्ट हो जाते हैं तो फिर आपको एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया जाएगा। तो इसी के रिगार्डिंग हम कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। कोई भी अपडेट होती है लगातार आपको अपडेट कर रहा हूं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो आप यहां पे जो है सारी जानकारी हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्त। सो गाइज ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। एक तो मैंने जितनी भी आपकी यहाँ पे लोकेशन थी वो मैंने टेलीग्राम पे शेयर की थी और आपसे मैंने वादा भी किया था कि आपके जितनी भी लोकेशन है मैं वीडियो नहीं बना पाऊंगा, मैंने यहाँ पे बताया था। लेकिन कैंडिडेट ने एक तो दोस्त रिव्यू यहाँ पे शेयर नहीं किए थे। मेन चीज़ यही थी कि आपके रिव्यू किसी कैंडिडेट ने शेयर किए ही नहीं थे। हमने आपको पूरी जानकारी उपलब्ध करवाई थी एक एक तरह की, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है और उतने भी जितने भी आपके एड्रेस थे वो सभी मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिए थे। और इस प्रकार से जितने भी हैं वो टेलीग्राम पे मैं लगातार अपडेट यहाँ पे कर ही रहा हूँ और आप यहाँ पे भी देख सकते हैं आके। साथ में आप यहाँ पे क्लिक करके एक डाउट ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी कैंडिडेट आपस में बातचीत कर रहे थे और सेंटर पे जैसे जैसे पहुँच रहे थे तो बातचीत हो रही थी इनकी कि यहाँ पे हम, मैं यहाँ पे हूँ, मैं यहाँ पे हूँ, मैं स्टेशन पे हूँ। तो उससे जो है दोस्त एक आ, मतलब कॉन्फिडेंस आ जाता है, क्योंकि आपको पता है जब आप अकेले के एक बार पहली बार सफ़र करते हो तो शायद जो है दिक्कत आनी शुरू हो जाती है और पता होते हुए भी हमें नहीं पता होता है। तो इस प्रकार से जो है दोस्त यहाँ पे लगातार कैंडिडेट जो है यहाँ पे आपस में कांटेक्ट में थे, आपस में बातचीत हो रही थी और यहाँ पर भी जो है पूरी जानकारी यहाँ पे कैंडिडेट जो है बता रहे थे कि इतने क्या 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 दिक्कत आ रही थी। आ, कुछ कैंडिडेट्स ने यहाँ पे और एक ये लिस्ट भी शेयर की गई थी कि ये डॉक्यूमेंट यहाँ पे दी गए थे। देखिएगा आप देख सकते हैं कि यह डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिए गए थे। admit card है, आइडेंटिटी प्रूफ है, दसवीं का मार्कशीट है, ग्रेजुएशन और इसमें यहाँ पे एम के सीट है, मार्कशीट, फोटो का certificate, E W S, E S M, ये सारी डॉक्यूमेंट यहाँ पे जो है आपसे मांगी गई थी। जो इस प्रकार के सभी डॉक्यूमेंट थे उनको रिजेक्ट नहीं किया, लेकिन कुछ कैंडिडेट्स के पास जो है थोड़ा अलग अलग प्रोसेस भी रहा, क्योंकि देखने को मिला कि कई कैंडिडेट्स को यहाँ पे जो है डायरेक्ट बाहर कर दिए गए थे सर्टिफिकेट वगैरह के कारण। तो यहाँ पर भी जो है दोस्त इस प्रकार की दिक्कतें आई थी काफ़ी सारा कैंडिडेट्स को, बट ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे नहीं हुई। आ, लग रहा था कि कैसे किस प्रकार से कैंडिडेट पहुँचेंगे, लोकेशन पर कैसे पहुँचेंगे। तो हमने पूरी तरह से आपको मोटिवेट किया कि आप टेंशन मत लीजिए। एग्ज़ाम मैंने तो ये भी कह दिया था कि आप अब एग्ज़ाम पे ध्यान दे लीजिएगा।
और आप जो है यहाँ पे आपको सारी जानकारी मैं यहाँ पे दे दूँगा कि आपका क्या Exam Center रहेगा, क्या कहाँ पे क्या रहेगा। और सभी का दोस्त यहाँ पे सहयोग रहा था, जिस कारण से जो है आपको दिक्कत नहीं आई और बस आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो इस प्रकार से आप सभी के लिस्ट सभी के लगी थी और आप जो है अच्छे से लोकेशन पे पहुँच गए थे। ये तो हो गई दोस्त आपकी सारी जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो बातें थी वो। अब यहाँ पे बात करते हैं जो मेन जो हमारे लिए ज़रूरी बातचीत है, क्योंकि आप में से बहुत सारे कैंडिडेट अब जो है पास भी हो गए हैं और पास कुछ आज हो जाएंगे, तो उनके लिए यहाँ पे चुनौती है कि आपके एग्ज़ाम में कितना कंपटीशन है, आपकी एग्ज़ाम में कितनी कंपटीशन है जिससे जो है आपको एग्ज़ाम में जो है बेहतरीन कर पाएँ, क्योंकि एग्ज़ाम में बेहतरीन कर दोगे तो फिर आपका नौकरी पक्का हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा जो है यहाँ पे सस्पेंस भी है कैंडिडेट्स को। तो एक कैंडिडेट ने यहाँ पे छोटी सी बातचीत बताई थी और दो चार कैंडिडेट ने व्हाट्सएप पर भी बातचीत यहाँ पे बताई थी। देखो भाई रिव्यू पूरा दोगे तभी जो है कुछ पता चल पाएगा ज़्यादा। यहाँ पे ये कह रहे हैं देखिएगा 500 कैंडिडेट में से एक सौ सत्तानवे कैंडिडेट भरतपुर में यहाँ पे प्रेजेंट हुए थे। और मुझे ये भी जानकारी मिल रही है कि ज़्यादा कैंडिडेट को रिजेक्ट नहीं किया, जिनके डॉक्यूमेंट पूरे थे सही से क्लियरली, तो उनको यहाँ पे जो है रिजेक्ट नहीं किया। और जिन कैंडिडेट के पास डॉक्यूमेंट वगैरह पूरी तरह से नहीं थे ना, वो कैंडिडेट गए ही नहीं। और वास्तव में सही किया उन्होंने कि गए नहीं, क्योंकि जिनके पास कोई भी गलती थी, को, कोई भी यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट वगैरह या फिर कोई भी जो डॉक्यूमेंट जो दिए गए थे वो नहीं थे, उनको डायरेक्टली रिजेक्ट कर दिया गया था। अब मेन चीज़ यही थी कि कम कैंडिडेट रिजेक्ट होने का कि यहाँ पे प्रेजेंटिंग जो उपस्थिति होनी थी दोस्त वो कम थी, यानी कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा कम यहाँ पे उपस्थित हो रहे थे, अब्सेंट बहुत ज़्यादा यहाँ पे कैंडिडेट थे। इस वजह से यहाँ पे जो है दोस्त यहाँ पे आपके लिए ये जो है एक सरप्राइज भी था कि इतने सारे लोगों को देखो 500 लोग भरतपुर में बुलाए गए थे, लेकिन एक सौ सत्तानवे कैंडिडेट यहाँ पे पहुँचे थे। एक और दिखाता हूँ मैं। सो गाइज ये भाई जो है हमें बहुत पहले से अपडेट दे रहे हैं, लगातार अपडेट दे रहे हैं, इनका दिल से thank you. और साथ में यहाँ पे देखिएगा इन्होंने बोला है कि कल मेरा secunderabad में तीन घंटे का सर्वर था और ढाई सौ स्टूडेंट बहुत ही कम लोगों को रिजेक्ट किया, यानी जो यहाँ पे कोई गलती नहीं करके गए थे उनको। और ग्यारह दिसंबर को Exam date है, ग्यारह दिसंबर को Exam date है, ये आप सभी को पता चल गया होगा, नहीं पता चला है तो वहाँ पे बता देंगे सारी प्रोसेस। और सुबह छः बजे यहाँ पे स्टार्ट और शाम को आठ बज गए थे, यानी भाई समय काफ़ी लग रहा है। जब अगर सर्वर बिजी है तो फिर आज जो है काफ़ी ज़्यादा समय लग रहा है, क्योंकि आपको पता है aoc का वैसे भी बहुत ज़्यादा साइट बिजी रहा था और सर्वर अगर बिजी हो गया तो वहाँ पे दिक्कत ही दिक्कत है।
अब दोस्त मैं यहाँ पे आपके सवाल लिए हैं जो आप में से बहुत सारे कैंडिडेट जो कि पूछ रहे थे। एक तो admit Card, तो Admit Card आपका दोबारा आ रहा है, दोबारा आपका admit Card आएगा, नया admit Card होगा। और उसमें एक चीज़ आपके दोस्त दिमाग में आएगी, क्या Exam Center बदलेगा? तो दोस्त यहाँ पे उसी के बारे में भी मैंने पूछा है कि Exam Center बदलेगा या नहीं बदलेगा, और ये जो सभी का डाउट है। और अब आपको अपने पेपर की तैयारी कैसे करनी है वो पहले यहाँ पे देख लीजिएगा। बातचीत अभी भी मैंने की है। जस्ट admit Card फिर से जारी होंगे क्या? हाँ, जिनका भी डॉक्यूमेंट सही होगा दो दिन के बाद जीमेल पे आपको एक admit Card सेंड कर दिया जाएगा। डॉक्यूमेंट चेक नहीं किए थे कि हाँ हुए थे, अपडेट नहीं दी इसकी आज। अच्छा, तो थोड़ी सी मैंने ये अपनी बात कर ली। जिसका भी पास होगा वो जीमेल पे एड में जो है आपका एसएमएस आ जाएगा। और Exam Center में दोस्त कोई भी बदलाव नहीं किए जाएंगे। Exam Center में ये आपका secunderabad का है, मैं यहाँ पे secunderabad का है, ये देखिएगा secunderabad का ये भाई ने, हाँ ये एग्जामिनेशन सेंटर है इनका, और ये secunderabad का है। तो दिल से thank you जितने भी भाई भाई जो है अपडेट किए हों, काफ़ी सारे लोगों ने अपडेट नहीं किया, बट फिर भी मैं आपसे एक ही चीज़ कहूँगा, अब अपनी जी जान पूरी जो है अपने यहाँ पे दोस्त पेपर में लगा देना। पेपर में लगानी है क्योंकि पेपर मेन है और पेपर ही बचा है। अगर आप इसमें लगा देते हो तो फिर आपका सिलेक्शन कोई रोक ही नहीं सकता। तो जितने भी कैंडिडेट हैं सभी को बेस्ट ऑफ लक, और ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करें कि अब रिवाइज कर लें, जो भी आपने पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज कर लें। आँखों में आकर पूरी जो चीज़ें होती हैं वो आँखों में आकर एक बार ज़रूर निकाल लें, हमारी भाषा में लिखो तो दोस्त एक बार अपनी पूरी रीडिंग यहाँ पे लगा लीजिएगा जो भी है अपनी। तो ये सारी प्रोसेस थी दोस्त, आपको मैंने बता दी है। Admit Card दोबारा आ रहे हैं, नो admit Card, आपके Exam Center में कोई बदलाव नहीं होगा, खुश होने की आवश्यकता नहीं है। जिनके दूर थे तो उनको भी दूर भी जाना पड़ेगा। और ये सारी प्रोसेस वहाँ पे बताई भी गई है क्योंकि कुछ लोग जो है वहाँ पे रह भी रहे हैं, तो रूम वगैरह अरेंजमेंट कर लो मेरे भाई, जो, जो कर डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, हाँ काफ़ी दूर है तो फिर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।